बहुत समय पहले गंगा किनारे एक जैंगर में चार दोस्त रहते थे खरगोस, सियार, बंदर और मगरमच इनसे भी दोस्तों की एक ही चाहत थी सबसे बरा दानविर बनना एक दिन चारो ने एक साथ फैसरा लिया कि वो कुछ न कुछ ऐसा ढूंड कर लएंगे जिसे वो दान कर सके बरम दान करने के लिए चारो मित्र ने अपने अपने घड से निकल गए मगरमच गंगा टर्ट से लाल रंग की साथ मचलिया लेकर आगिया सियार तही से भरी हांडी और मास का टुकरा लिका राया इसके बाद बंदर उचलते कुट्ते बाग में से आमके गुच्छे लिका राया दिल ढलने को था लेकिन खरगोश के हाथ कुछ भी नहीं आया उसने सोचा अगर वो घास का दान करेगा तो इसे दान का कोई लाब नहीं मिलेगा यह सोस्ते सोस्ते खरगोश खाली हाथ बापस आगया खरगोश को खाली हाथ देखते हुए उससे तीनों मित्रों ने पूछा अरे तुम क्या दान करोगे आज ही दिन दान करने से महादान का लाव मिलता है पता है ना तुम्हें तो खरगोश ने कहा हाँ मुझे पता है इसलिए आज मैंने खुद को दान करने का फैसरा लिया है यह सुनकर खरगोश के सारे दोस्त हैरान हो गए जैसे इस बात की खबर चंदर दिपता तक पहुची तो वो भी सीधे धरती परा उत्रे चंदर दिप सादू का भीज बनाकर चारों मित्रों के पहुचे पहले सियार, फिर बंदर और मगरमच तीनों ने अपना अपना दान दिया फिर खरगोष के पास चंदर दिपता पहुचें और कहा तुम क्या दान दोगे दूस्तों कहानी में आगे बढ़ने से पहले किरवे अब इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको मैं कहानी सुना हूँ तो आप अगर सब्सक्राइब करोगे तो यह जर्नी में आप भी मेरे साथ जूड़ जाओगे और हम दोनों मिलके इस चैनल को बहुत बढ़ा बनाएंगे तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और आगे यह कहाने सुनो खरगोष ने बताया कि वो खुद को दान करना चाहता है इतना सुनते ही इंदर देब ने वो अपनी शक्ती से आग जलाई और खरगोष को उसके अंदर समाने के लिए कहा खरगोष थोरा सोचा फिर वो हिम्मत करके आग के अंदर घुज गया इंदर यह देखकर हैरान रहे गए उनके मन में हुआ कि खरगोष सही में बहुत बरादानी है और इंदर देब यह देखकर बहुत खुश हो गए उतर खरगोष आग में भी सही सलमत खरा था तब इंदर देब ने कहा मैं तुम्हारी परिक्षा ले रहा था यहाँ आग माया भी है इसलिए इससे तुम नहीं जलोगे और नाहीं तुमें कोई नुकसान होगा इतना कहने के बाद ही इंदर देव ने खरकोश को बरदान दिया और कहा तुम्हारे इस दान को पुद्र दुनिया हमेशा याद रखेगी जैहिन वंदे मात्रम